और अब मौसम, भारतीय मौसम विभाग ने कहा है कि भीषण CHAKRAWAT आसानी अगले 24 घंटों में कमजोर पड़ सकता है। विभाग ने कहा है कि आंध्र प्रदेश और ओडिशा तटों से CHAKRAWAT के टकराने की संभावना नहीं है। इसके उत्तर तट की ओर बढ़ जाने का अनुमान है। फिर भी मौसम विभाग ने चेतावनी दी है कि आंध्र प्रदेश, ओडिशा और पश्चिम बंगाल के तटवर्ती जिलों में अगले दो दिनों में भारी वर्षा हो सकती है। पूर्वी गोदावरी, विशाखापट्टनम, विजयनगरम और श्रीकाकुलम जिलों में भारी वर्षा की संभावना है। आज और कल उत्तर तटवर्ती आंध्र प्रदेश में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने की संभावना है। ओडिशा सरकार ने भी एहतियात के तौर पर निचले इलाकों से लोगों को बाहर निकालने की योजना तैयार की है। राज्य सरकार ने गंजाम, पुरी, जगत सिंहपुर और केंद्रपाड़ा जिलों के जिलाधीशों से कहा है कि वर्षा शुरू होने पर लोगों को राहत शिविरों में भिजवाने की व्यवस्था करें। वहीं चेन्नई के कई तटीय क्षेत्रों में तेज बारिश के पूर्वानुमान के बाद आज चेन्नई हवाई अड्डे पर उड़ान सेवाएँ बाधित हो गई हैं। दो विमानन कंपनियों ने घोषणा की है कि विशाखापट्टनम और हैदराबाद सहित कई शहरों के लिए उनकी 10 उड़ान सेवाएँ दिन भर के लिए रद्द कर दी गई हैं। इधर छत्तीसगढ़ के मौसम में भी इस CHAKRAWAT के कारण बदलाव आने के आसार हैं। प्रदेश में हवा की दिशा में बदलाव होगा और बंगाल की खाड़ी से आने वाली ठंडी हवाओं के कारण अधिकतम तापमान में गिरावट आ सकती है। असानी तूफान के असर से आज राज्य के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने या गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। इस दौरान तेज हवाएँ भी चल सकती हैं। साथ ही इस CHAKRAWAT के प्रभाव से आज राज्य के दक्षिणी इलाके में बदली छाई रही और उत्तरी भाग में भी आंशिक रूप से बादल छाए रहे।